वही एक और कंट्रोवर्शियल वीडियो में सबका स्वागत है और इस बोर्ड को देख के फिर से ना लोगों के पिछवाड़े से फुलझड़ियाँ निकलने वाली हैं, क्योंकि क्वालिटी भाई Amplifier Connection के पास ही होती है, ठीक है। और यहाँ पे जो अब एक्सक्यूज चल रहा है ना, लोग एक्सक्यूज दे रहे हैं कि भाई हमने Goodsky की रिले लगाई, लोगों ने हमको फॉलो करना स्टार्ट कर दिया, ये कर दिया, वो कर दिया। तो फॉलो तो भाई तुम लोगों ने किया था हमको, ठीक है। हम लगा रहे हैं शुरुआत से फिलिप्स के कैपेसिटर लगा रहे हैं, फिलिप्स के रेजिस्टेंस लगा रहे हैं। उसके बाद तुम लोगों ने स्टार्ट किया फिलिप्स के, हमने लगा दिए, हमने ये लगा दिया, अब फिलिप्स का लगेगा, केल्ट्रॉन का लगेगा, ये लगेगा, वो लगेगा, हैं। उसके बाद लोगों ने फिर से चपेट देना स्टार्ट किया इनको कि भाई पहले उन्होंने लगाना स्टार्ट किया, अब आप कॉपी कर रहे हो, ठीक है। तो उन्होंने फिर से चेंज कर दिया, उन्होंने जो फिलिप्स के रेजिस्टेंस हैं वो है, वो है, जो कुछ है वो सब कुछ हटा दिया। अच्छा, अब बात करते हैं Goodsky की रिले की। भाई हमने Goodsky की रिले लगाई, पहले लगाई, ये लगाई, वो लगाई। एक जो होता है ना, बच्चों को डर रहता है पापा जी का, ठीक है, डैडी डैडी होते हैं, डैडी का डर रहता है कि भाई कहीं मतलब पापा जी ये काम पहले ना कर दें, उससे पहले हम कर लेते हैं, कहीं बाद में चपेट लगे कान पे, ठीक है। वो वाला काम हो रहा है लोगों के साथ और बोल रहे हैं कि हम ये कर रहे हैं, वो कर रहे हैं। ठीक है भाई, ठीक है, जो कर रहे हैं बच्चे करते हैं, खेलते रहते हैं, खेलते रहो, हमें कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। पापा जी पापा जी ही होते हैं, कोई बात नहीं। बच्चों को कितनी बार डांटेंगे भाई, नहीं डांट सकते, बार बार नहीं डांट सकते भाई। बच्चे अब बड़े होते जा रहे हैं, ठीक है, उनको जो करना, उनका जो मन मर्जी करे वो कर सकते हैं। बस डैडी का काम होता है कि भाई बच्चों को अपना एक बार लाइन पे ले आए, ठीक है, वो काम हमने कर दिया, ठीक है, लाइन पे ले आए हम बच्चों को, अच्छे से कर रहे हैं वो, कोई नहीं, बढ़िया है, ठीक है, बस इतना ही होता है। बाकी डैडी तो अपना काम करते ही हैं, उनका तो नाम अलग ही होता है, डैडी तो डैडी होते हैं, ठीक है, डैडी के नाम से ही चलता है बच्चों का नाम, ये ये चीज़ तो आप लोगों को पता ही है, ठीक है। रही बात इस बोर्ड की, तो भाई बोर्ड की जो खासियत है वो बता दूं। कल इसकी टेस्टिंग मैंने आप लोगों को दिखाई थी, आप लोगों ने देखा होगा स्पीकर कितना तगड़ा जंप कर रहा था, कितनी तगड़ी आउटपुट निकल रही थी उसके अंदर से। और जो स्पीकर की कुछ भाई बोल रहे थे कि भाई स्पीकर की जो मतलब वोल्टेज है वो कितनी थी, तो स्पीकर जो है अपना वो एक सौ पचासी एम एम मैग्नेट का है, पंद्रह इंच के अंदर, ठीक है। तो आइडिया से आप लगा लो कितनी वोट का होगा, मेरे हिसाब से तीन सौ साढ़े तीन सौ वोट आर एम एस का होगा ही वो। और इस बोर्ड को हमने चलाया था पचपन जीरो पचपन पे, जो कि बारह एम्पियर का ट्रांसफार्मर था अपना, उस पर हम लोग हमने इसको चलाया था। और छः कैपेसिटर की Power Supply लगी हुई थी। अगर टेस्टिंग की वीडियो देखनी है तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो वहाँ से आप जाके टेस्टिंग की वीडियो देख सकते हो। तो अभी बात कर लेते हैं हम इसके ट्रांजिस्टर्स की और इसकी आउटपुट कितनी निकलेगी। तो यहाँ पे देख सकते हो ये जो ट्रांजिस्टर्स हैं ये तोशिबा के ओरिजिनल हैं, उन्नीस इकतालीस यहाँ पे लगे हुए हैं, ठीक है, सारे के सारे। और कुछ बड़वे बोल रहे हैं कि भाई रेजिस्टेंस ऐसा लगाने से पावर बढ़ती नहीं है, सेम ड्राइवर है, सेम ये है, सेम वो है, वोल्टेज कैसे बढ़ गई। तो भाई अपनी आंखों का चश्मा थोड़ा सा बढ़वा लो, क्योंकि इसके अंदर यहाँ पे दिखा देता हूँ मैं आपको, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, ठीक है। तो इसके अंदर यहाँ पे अगर मैं ड्राइवर सेक्शन से अलग बात करूँ तो बारह पेयर सीधे सीधे यहाँ पे लगे हुए हैं, तो सीधे सीधे बारह सौ वोल्ट तो यही होगी फोर ओम पे, ठीक है। और दो ट्रांजिस्टर इधर हैं, दो उधर हैं, तो चार ट्रांजिस्टर इसके अंदर ड्राइवर सेक्शन के अंदर हो गए। तो अगर बारह ट्रांजिस्टर्स की भी अगर आउट आउटपुट की, की बात करेंगे तो बारह सौ वोल्ट तो यहाँ पे सीधे सीधे ही हो जाती है, ठीक है। फोर ओम पे अगर आप टू ओम पे चलाओगे तो कितनी आउटपुट निकलेगी, ये चीज़ आप लोग समझ लो यहाँ पे, ठीक है। बाकी डिपेंड करेगा आपका ट्रांसफार्मर की आप कौन सा ट्रांसफार्मर यूज़ कर रहे हो, Power supply कितने कैपेसिटर की यूज़ कर रहे हो, तो ये सारी चीज़ें होती हैं आउटपुट के लिए। तो इन चीज़ों का ध्यान रख के आपको आउटपुट लेनी है कि भाई आपको कितनी आउटपुट चाहिए। अब आप जैसे मान लो पचपन जीरो पचपन का ट्रांसफार्मर यूज़ कर रहे हो तो उसके अंदर मान लो आप आठ दस एम्पियर का ट्रांसफार्मर यूज़ करते हो तो उसके अंदर से पाँच सौ वोल्ट निकलेगी, ठीक है। अगर आप ज़्यादा एम्पियर का यूज़ करोगे, पचपन जीरो पचपन में मान लो बीस एम्पियर के आसपास आप यूज़ करोगे तो उसके अंदर ज़्यादा आउटपुट मिलेगी आप लोगों को। तो ये सारी चीज़ होती हैं, लोगों को पता नहीं है कैलकुलेशन करने का कि भाई वोल्टेज कैसे निकालते हैं, और बड़ी बड़ी बातें झांकते हैं इधर आके यूट्यूब पे, हम ये हैं हम वो हैं, घंटा कुछ नहीं आता लोगों को। अपना देख लेना जिसको जहाँ से लेना है, ठीक है। सेल मैंने निकाल दी है आप लोगों की रिक्वेस्ट पे कि भाई उस पर सेल लेके आओ, और इस पर सेल आ चुकी है। हाँ एक चीज़ और है, अभी इसका जो रेट है वो मैंने बताया था आप लोगों को कि भाई बत्तीस सौ रुपये का बोर्ड मिलने वाला है। एक चीज़ और है, आपको और भी इस पर ऑफर मिल सकता है। ये है बत्तीस सौ रुपये का बोर्ड, डिलीवरी फ्री होने वाली है, ऑल ओवर इंडिया कहीं पे भी मंगवा लेना। और अगर आप यहाँ पे देख सकते हो ऑडियो ट्रैकर लिखा हुआ है, अगर ऑडियो ट्रैकर पे जाके आप वहाँ पे उसको सब्सक्राइब करते हो, ऑडियो ट्रैकर चैनल है जो अपना, उसको सब्सक्राइब कर लेना और वहाँ पे जाके कमेंट कर देना कि हाँ भाई मैंने सब्सक्राइब कर दिया है, तो सौ रुपये का और एक्स्ट्रा डिस्काउंट आप लोगों को मिलने वाला है इसी बोर्ड पे, ठीक है। क्वालिटी यहाँ पे देख ही सकते हो आप किस तरीके की क्वालिटी है। तो लोगों की मतलब न्यू फुल जड़ियाँ ऐसे निकल रही है ना भाई, धुआं निकल रहा है, फुल जड़ियाँ तो खत्म हो चुकी हैं, अब धुआं रह गया बाकी, वो धुआं निकल रहा है, ठीक है, जो कि उनसे सहन हो नहीं रहा। तो अभी इसके Connection वनेक्शन की मैं बात कर लेता हूँ। तो Connection यहाँ पे देख सकते हो, ये है इनपुट सेक्शन, ये है अपना 12 वोल्ट एसी यहाँ पे स्पीकर प्रोटेक्शन के लिए, ये है थर्मिस्टर का पॉइंट, यहाँ पे थर्मिस्टर ऐड होगा, ये है सिग्नल की एलईडी, ये है पावर की एलईडी, ये है प्रोटेक्शन की एलईडी। तो यहाँ पे अगर आपको जैसे कनेक्टर वगैरह चाहिए, जैसे ये लगे हुए, ये भी मिल जाएंगे, ताकि जो एलईडी वगैरह है इनको आप बाहर निकाल सको, ठीक है। और यहाँ पे है अपना ये जोबल नेटवर्क, यहाँ पे है कोयल, तो यहाँ पे कोयल की क्वालिटी भी आप देख सकते हो। और ये हैं अपने टर्मिनल्स, तो यहाँ पे आ, कल मैंने इसको टेस्ट किया था, तो यहाँ पे देख सकते हो ये सोल्डरिंग वगैरह यहाँ पे लगी हुई है, ठीक है। तो इसके अंदर बता दिया मैंने बारह पेयर तो सीधे सीधे लगे हैं, और जो पहले वाला पंद्रह सौ वोल्ट बोर्ड था अपना, उसके अंदर दस पेयर ट्रांजिस्टर लगे हुए थे, ठीक है। तो यहाँ पे सीधे सीधे दो पेयर तो बढ़ी गए, ठीक है। तो यहाँ पे आइडिया लगा लो कि लोग मतलब कितने कितने पागल बनाते हैं लोगों को, है ना। तो उनकी आंखें भाई धुंधला गई हैं बोर्ड को देख के। आप बस थोड़ी सी अपने आंखें खोल के और डिसाइड कर लेना कि कहाँ से क्या परचेज करना है, उसके बाद मेरे को कॉन्टैक्ट करना।
अब बात करते हैं कि भाई इसके ऊपर कितने कितने वोल्ट के स्पीकर चल सकते हैं या कितने कितने टॉप चला सकते हैं, क्या कुछ कर सकते हैं। तो भाई देखो इस पे ना पंद्रह पंद्रह इंची के आप चार स्पीकर तो बिल्कुल आसानी से यूज़ कर सकते हो। अगर आप इसको टू ओम पे भी चलाओगे ना, कल मैंने इसको दबा के चलाया, बिल्कुल दबा के चलाया है, ठीक है। ये हीटिंग का कोई इशू है ही नहीं फोर ओम पे तो बिल्कुल है ही नहीं, ये मान के चलो हीटिंग है ही नहीं फोर ओम पे तो। लेकिन अगर आप अब टू ओम पे चलाते हो, मैंने बिना फ़ैन के चलाया है ये कल, कल ये फोर ओम पे मैंने बिना फ़ैन के चलाया है पचपन जीरो पचपन वोल्ट पे। लेकिन अगर आप ज़्यादा इसके अंदर वोल्ट यूज़ करो, जैसे मान लो साठ जीरो साठ, पैंसठ जीरो पैंसठ आप इस पर यूज़ करोगे तो आपको इस पर फ़ैन लगाना पड़ेगा। टू ओम पे चलाओगे तो फ़ैन लगाना ही लगाना पड़ेगा, ठीक है। तो पंद्रह पंद्रह इंची के चार स्पीकर तो आप बिल्कुल ईजिली यूज कर सकते हो, ठीक है। अगर बात करते हैं अठारह अठारह इंची की, तो अठारह अठारह इंची के भी स्पीकर इस पर चलेंगे। बस ये है कि साठ जीरो साठ जैसे आपका जो ट्रांसफार्मर है वो अगर आप रखते हो तो एम्पियर आपको बढ़ा देने हैं, जैसे पच्चीस एम्पियर तीस एम्पियर ऐसे आप लोगों को जो एम्पियर है वो बढ़ा देने हैं, तो आउटपुट इसके अंदर से भर भर के निकलेगी और तगड़ा पंच आप लोगों को मिलेगा। एक और चीज़ यहाँ पे इसकी गारंटी भी है आप लोगों को, अगर ट्रांजिस्टर इसके उड़ते हैं तो प्रॉपर आपको ट्रांजिस्टर दे दिए जाएंगे, और अगर आपको इसकी साउंड क्वालिटी पसंद नहीं आती है तो एक हफ्ते के अंदर अंदर इसको आप रिटर्न कर सकते हो। रिटर्न पॉलिसी ये हमने दे दी है। लेकिन रिटर्निंग में ये है कि अगर रिटर्न करना चाह रहे हो ना साउंड के मामले में कि भाई साउंड पसंद नहीं आ रही, हम इसको रिटर्न करना चाह रहे हैं, तो उस मामले में ये जो बोर्ड है ये एज it is होना चाहिए, इसके अंदर कोई भी प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए, तो आप इसको रिटर्न कर सकते हो। लेकिन अगर मान लो इसके अंदर से कुछ शॉर्ट सर्किट वगैरह की वजह से कुछ दिक्कत आती है, पहली चीज़ तो इसके अंदर सारे जो प्रोटेक्शंस हैं वो शॉर्ट सर्किट प्रोटेक्शन भी है इसके अंदर, ठीक है। डीसी का जो होता है क्लिपिंग का अभी डाला नहीं है हमने, आगे आने वाले जो बोर्ड आएंगे उनके अंदर क्लिपिंग भी डालेंगे, सब कुछ होगा। तो इसके अंदर शॉर्ट सर्किट जैसे ओसीपी वगैरह जो होता है ना, वो सारे के सारे इसके अंदर फंक्शन दिए गए हैं। और अगर मान लो इसके जैसे ट्रांजिस्टर, मान लो कई बंदे बोलते हैं कि भाई ट्रांजिस्टर उड़ जाते हैं, ये उड़ जाते हैं, तो ट्रांजिस्टर इसके अंदर अगर उड़ते हैं तो आपको ट्रांजिस्टर प्रोवाइड करवा दिए जाएंगे। अगर आप कंप्लीट बोर्ड मतलब चेंज करवाना चाहेंगे कि भाई कंप्लीट बोर्ड ही चेंज कर दो, ठीक है, तो कंप्लीट बोर्ड भी आपका चेंज कर दिया जाएगा। प्रॉपर तरीके से गारंटी इस बोर्ड की दी जाएगी आप लोगों को। तो जिसको परचेज करना भाई फटाफट से नंबर उठा लो, डिस्क्रिप्शन में जो ऑफर है वो सिर्फ और सिर्फ दिवाली तक ही है, ठीक है। जिसको जल्दी जल्दी करना है फटाफट से अपना नंबर उठा के डिस्क्रिप्शन से मेरे को Whatsapp पे मैसेज कर लो, ठीक है। और बाकी कुछ रह गया कि आप इसको अलग तरीके से टेस्टिंग करवाना चाह रहे हैं तो वो भी कमेंट में बोल दिया करो कि भाई हाँ इस तरीके से इसको टेस्ट करके दिखाओ, तो वो सारी की सारी चीज़ें हो जाएंगी आप लोगों के लिए। क्यों टेंशन ले रहे हो आप, इधर बैठे हैं हम। हाँ बस ये है कि हमें इतना ज़्यादा भाई वेला टाइम होता नहीं है, ठीक है, क्योंकि हम नेक्स्ट जो चीज़ें होती हैं, नेक्स्ट लेवल जो चीज़ें होती हैं उन पर काम करते रहते हैं।
अब भाई वही चीज़ें क्लास डी पे बोल रहे थे लोग कि क्लास डी हम लेके आए, क्लास डी भाई तेरे बाप और बहुत बैठे हैं मार्केट के अंदर जो पहले क्लास डी लेके आए हैं तेरे से, ठीक है, और वो क्लास डी पे ही काम कर रहे हैं अभी, समझ गए। और हम तो अभी कर भी नहीं रहे बेटे, क्यों टेंशन ले रहा तू, पिताजी अभी काम नहीं कर रहे क्लास डी पे, अभी कुछ और ही चल रहा है हमारा, ठीक है। और क्लास डी जब लेके आएंगे ना तहलका मच जाएगा मार्केट में, टेंशन मत लो। तो मिलेंगे गाइज नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।